श्वेता, हमसे जुड़ने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you, नमस्कार। गजगामिनी का सबको प्यार।
सबसे पहले तो हम आपको जन्मदिन की शुभकामनाएं बधाइयां देना चाहते हैं कि आज आपका जन्मदिन है। तो मैं इतना आपसे कहूंगा कि I think मुझे लग रहा है कि ये साल आपके लिए काफी शुभ रहा कि आज आपका जन्मदिन है, कल आपकी सीरीज फाइनली दर्शकों के बीच में आ चुकी है। कितना एक्साइटमेंट है, क्या कर रही हैं, मतलब इतनी सारी खुशियां कैसे बटोर रही हैं?
मैं तो phone has been non stop, messages आ रहे हैं, कॉल्स आ रहे हैं, दिल की धड़कन एकदम ऐसी सी हो रखी थी पिछले दो दिन से। तो अब जाके, क्योंकि जो रिलीज होता है वो लिटरली एक रिलीज भी होता है, क्योंकि हम जो इतनी मेहनत से, प्यार से आ, एक चीज बनाते हैं, फिर वो हम अपनी ऑडियंस तक ले जाते हैं और फिर it's up to the audience कि कैसा लगे, क्या लगे, कितना रोए, कितना हंसे। तो यही अब धीरे धीरे करके पता चल रहा है, तो बहुत अच्छा लग रहा है और I love what I do. तो ये बर्थडे के एक दिन पहले शो का आना और बर्थडे पे हैप्पी बर्थडे के साथ काम के भी मैसेजेस आना is super special.
चलिए, बधाइयों के मैसेज तो आ ही रहे हैं, पर साथ में कुछ आपके किरदार को लेकर कुछ तारीफें, कुछ पॉजिटिव नेगेटिव कुछ चीजें।
वो बहुत सारी हो रही हैं, आ, काफी ओवरवेलमिंग भी है because इतने सारे इमोशंस जो गजगामिनी की इतनी जो मैंने सांसें ली हैं, तो कहीं ना कहीं मुझे ये लगता है कि सारे किरदार हमारे साथ कहीं ना कहीं अपना थोड़ा सा हिस्सा छोड़ जाते हैं और आ, हमारा कुछ ना कुछ हिस्सा उनके साथ रह जाता है। तो गजगामिनी मेरे लिए बहुत सुपर स्पेशल है क्योंकि पिछले आठ नौ साल से ये रिलेशनशिप रही है मेरी आ, उसके साथ और उसकी मेरे साथ। तो अभी मोर देन एनीथिंग ये बहुत ही आ, एक क्लोजर है ऑफ सॉर्ट्स कि इतना प्यार और रिस्पेक्ट, मतलब ऐसे साउंड करेगा कि मैं एकदम ऐसे <laughs> क्या ही बात कर रही हूँ किसी और पर्सन के बारे में, बट मेरे लिए वो है। तो अब धीरे धीरे करके जो लोगों के जो रिएक्शंस है ना, स्क्रीनिंग पे भी थे, लोगों के आंखों में आंसू थे, लोगों का था कि गोलू का सीजन वन टू और अब जो थ्री है उसकी जर्नी एक समझ में आ रही है, नजर में आ रही है, महसूस हो रही है। तो वो मेरे लिए बहुत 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 बड़ी बात।
हम थोड़ा हम थोड़ा फ्लैशबैक में चलते हैं। जब आपको ये कैरेक्टर ऑफर हुआ गजगामिनी का, आपके दिमाग में क्या था? मतलब नाम गजगामिनी, आप लाइक गोलू गुप्ता, तो थोड़ा कुछ दिमाग में चलता रहा होगा, अरे क्या यार, क्योंकि आपको क्या पहले काफी अलग कैरेक्टर्स में देखा गया है।
तो मेरा हमेशा से यही रहा है कि मुझे ऐसे कैरेक्टर्स करने हैं जो सिर्फ मुझसे नहीं बट एक दूसरे से भी अलग हो। मेरे लिए वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जब मैंने स्क्रिप्ट पढ़ी थी तो पहले एपिसोड से ही मुझे पता था कि इस दुनिया का तो मुझे हिस्सा होना ही होना है, क्योंकि पुनीत जी जो राइटर थे, आ, इतना बढ़िया उन्होंने लिखा था और जो जो दुनिया क्रिएट की थी। फिर मैं ग्रुपा से मिली जो डायरेक्टर हैं हमारे, और इतने प्यारे इंसान है कि इन लोगों के साथ ना काम करना तो बेवकूफी होगी, और मैं बेवकूफ नहीं।
आपने सीरीज में काफी एक्शन सीन्स किए हैं, तो क्या आपने इसकी कुछ ट्रेनिंग वगैरह ली, ऐसा कुछ हुआ आपके साथ?
जी।
कैसे आपने अपने इस किरदार को, गोलू गुप्ता गजगामिनी के किरदार की आपने तैयारी की?
ट्रेनिंग की हमारे जो एक्शन डायरेक्टर है मनोहर वर्मा, आ, उनके साथ मैंने जाके, क्योंकि गन उठाना सिर्फ फिजिकल स्ट्रेंथ नहीं, आपको मेंटल स्ट्रेंथ भी चाहिए होती है। वो रिकॉइल को कैसे फिगर आउट करना है, आंखें कैसी होनी, इतनी लाउड आवाज होती है, और गन वायलेंस ये सारी चीजें प्लेजेंट नहीं होती। तो आ, मैंने रिहर्स किया था और मैंने आ, प्यार से ऑफ कोर्स गालियां भी दी थी मैसी को और अली को और Divyenndu को, क्योंकि ये लोग तो ऐसा लगता था कितनी आसानी से कर लेते हैं, और मैं जैसी शूट करती थी ना, मेरा मतलब ऐसे मैं कर पा रही थी, मुझे लग रहा था बाप रे ये तो अब मुझे देख के पूरे इमोशन के साथ शूट करना पड़ेगा। तो वो जर्नी का भी वीडियोस भी है जो मैंने इंस्टाग्राम पे शेयर किए थे कि कैसी जर्नी, कैसी शुरुआत कैसी हुई थी और अब कैसे है। और फिटनेस की जर्नी, क्योंकि मैं चाहती थी कि ये लड़की गजगामिनी जो बंदूक उठा रही है, जो बल और बुद्धि दोनों का प्रयोग कर रही है, तो उसे लगना भी ऐसा चाहिए कि हाँ इसको देख के लगना चाहिए ये कर सकती है। तो वहां से मेरी फिटनेस जर्नी स्टार्ट हुई और गोलू के चलते चलते श्वेता की भी फिटनेस जर्नी चालू हो गई। और मैं सो मच I मतलब मैं इतना thank you बोलना चाहूंगी क्योंकि गोलू की वजह से मेरी मेरे सोच विचार और मेरा फिजिकल अपीयरेंस सब बदला है।
रियल लाइफ में गजगामिनी श्वेता से कितनी अलग है? कभी कॉलेज लाइफ में ऐसा हुआ हो कि श्वेता ने किसी को एक लाफा मारा हो, ऐसा कुछ किया हो? बंदूक तो उठाई नहीं होगी, I am sure.
श्वेता की लाइफ
बंदूक वो तो आपने बोल दिया बंदूक उठाना, बंदूक तो उठाई नहीं होगी कभी।
नहीं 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 श्वेता की लाइफ बहुत डिज्नी है, बहुत ही मतलब जहाँ प्यार होता है, जहाँ रिस्पेक्ट होती है, जहाँ पे क्रिएटिविटी होती है, वहां पे मैं होती हूँ। और गजगामिनी की जिंदगी बहुत अलग होती है अगर सीजन वन का क्लाइमैक्स वैसा नहीं होता। जो उसके साथ हुआ है वो I really hope and wish and pray किसी के साथ ना हो, क्योंकि ये कोई मजे की जिंदगी नहीं है। ये जब आप गन उठाते हो, जब आपके अंदर इतना रिवेंज भरा होता है, तो ये ना जब आपकी कोई बुरा पैदा नहीं होता है, ऐसे हालात होते हैं, ऐसे सिचुएशंस होते हैं, इवेंट्स होते हैं एक बच्चे की, या आप, आप जब बड़े हो जाते हो आपकी लाइफ में, जो आपको कड़वा बना देते हैं।
हम्म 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 हम्म
और वो कड़वाहट जब आप वो बन जाते हो ना, तो फिर जिंदगी भर वो आप लेकर चलते हो।
हम्म
अब गजगामिनी के साथ हमेशा ये रहेगा, नो मैटर वो जिंदगी में क्या कर ले, पर वो बबलू स्वीटी का और सीजन थ्री में आप जो देखेंगे जो बहुत दिल टूटता है, तो ये सारी चीजें हमारे साथ रह जाती हैं, ऐसा नहीं है कि वो सारी चली जाती हैं। तो गजगामिनी और श्वेता उसमें भी तो बहुत बहुत अलग है।
सीरीज में आपके साथ पंकज त्रिपाठी, अली फजल, ईशा तलवार काफी दिग्गज एक्टर्स हैं, तो आपकी ऑन सेट किससे अच्छी बॉन्डिंग थी? त्रिपाठी त्रिपाठी समझे, श्वेता त्रिपाठी, पंकज त्रिपाठी।
बिल्कुल, मैं उनको सीनियर त्रिपाठी बुलाती हूँ।
<laughs>
रसिका दुग्गल, विजय वर्मा, अंजुम शर्मा, मतलब आप कोई नाम छोड़ ही नहीं सकते हो। हर्षिता गौर, सब के सब, प्रियांशु, मतलब सब इतने बेहतरीन कलाकार हैं कि उनके साथ on set and off set दोनों चिल करने में बहुत मजा आता है। तो अभी तो कुछ हाल ही में जो दिन गुजरे हैं तो हम लोग ने इंटरव्यूज में, एंड पता है जब लॉकडाउन में सीजन टू आया था यही मिस किया था, क्योंकि जो ऑनलाइन होता है ना वो ठीक है, पर जो एक एनर्जी एक्सचेंज होता है, जब एक दूसरे को मिलते हो, जब एक दूसरे के गले लगते हो, वो इमोशंस फ्लो होते हैं, वो शेयर होते हैं, तो वो बहुत मजा आता है। तो वो सबसे मिलना होता है। हम लोग कल रात भी साथ में ही थे, आ, सब खुशियां सेलिब्रेशन मना रहे थे और एपिसोड्स देख रहे थे ऑफकोर्स साथ में। तो सबसे ज्यादा तो मेरा मतलब अब गोलू का भी और अली को मैं पिछले I think तेरह सालों से जानती हूँ, तो अली के लिए अली बहुत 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 प्यारा है। हर्षिता, प्रियांशु को भी मैं थिएटर डेज की वजह से जानती हूँ, विजय के साथ मैंने कालकूट किया हुआ है, तो इन सबके साथ बहुत सारी कहानियां और बहुत सारी यादें जुड़ी हुई हैं।
आज आपका जन्मदिन है और गेट खुला हुआ है पीछे, तो अब इंटरव्यू के बाद क्या करने का प्लान है, कहाँ जाने का प्लान है?
इंटरव्यू के बाद फैमिली मेंबर्स के साथ और दोस्तों के साथ, क्योंकि अब तो टू टू सेलिब्रेशंस हैं, बर्थडे का भी और mirzapur का भी, तो आ, दिन भी मैंने ऐसे ही डिवाइड किया हुआ था कि पहले mirzapur फैमिली के साथ और फिर अपनी फैमिली के साथ।
अच्छा, खाने में क्या खास होगा ये बताइए।
खाने में मुझे ना घर का खाना बहुत पसंद आता है और आ, मैंने मीठा छोड़ा हुआ था, आ, शुगर छोड़ी हुई थी mirzapur के लिए आ, पिछले डेढ़ महीने से, तो आज मैं केक खाऊंगी, sticky toffee pudding ice cream के साथ खाऊंगी मैं।